अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ Grade 8th। आज हम Exercise 4.2 का क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे और क्वेश्चन नंबर 7 करेंगे। ठीक है, Exercise 4.2 में क्वेश्चन नंबर 2 में कहा गया है कि अकरम ने बिजनेस स्टार्ट किया 70,000 से, 3 मंथ के बाद असलम ने उसे ज्वाइन किया 40,000 से और 6 मंथ्स के बाद असगर ने उसे ज्वाइन किया 40,000 से और ईयर के एंड में इन्हें प्रॉफिट हुआ 28,800 का। अब हमें शेयर मालूम करना है ईच पार्टनर का, तो आइए इसको सॉल्व करते हैं कि ये किस तरह होगा। इस क्वेश्चन में सबसे पहले हमने लिखा Akram started a business with rupees 70,000। अब यहाँ बताया गया है कि अकरम ने पूरे साल का जो है वो 70,000 से स्टार्ट किया, यानी पूरा साल, साल के शुरू से ही उसने ये रकम लगाई थी। तो हम क्या करेंगे, Akram join invested for 1 year 70,000 को 12, यानी एक साल में 12 महीने होते हैं तो हम 12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये रकम आएगी। ठीक है, असलम ने ज्वाइन किया बिजनेस 40,000 से, मगर उसने कितने मंथ्स के बाद किया, 3 मंथ्स के बाद। तो अगर हम 12 मंथ में से 3 माइनस कर देते हैं तो हमारे पास 9 मंथ रह जाते हैं। तो 40,000 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे फिर ये रकम आएगी हमारे पास। असगर ने इन्वेस्ट किए 40,000, असगर ने 6 मंथ्स के बाद किए थे तो 12 में से 6 माइनस किया तो 6 मंथ्स आए। 40,000 को 6 से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास ये अमाउंट आ रहा है। इस तरह हमें तीनों की रकम पता चल गई कि तीनों ने कितनी रकम से, टोटल कितनी रकम से जो है वो बिजनेस में स्टार्ट लिया। अब जैसे क्वेश्चन नंबर 1 में यहाँ हमने मल्टीप्लाई किया है मंथ में, मगर क्वेश्चन नंबर 1 किस तरह से है कि Mariam and Arfa started a business with the investment of rupees 60,000 and 80,000, यानी मरियम ने 60,000, आरफा ने 80,000। अब उन्होंने पूरे एक साल के लिए किया था, यानी बीच में से कोई नहीं आया तो हमने मल्टीप्लाई नहीं करेंगे और यहाँ डायरेक्ट हम 60 और 80 से ही अपना काम शुरू करेंगे। मगर यहाँ हमें मंथ बताए गए हैं पार्टनर्स के, तो हमें जो मंथ बताए गए हैं वो माइनस करने के बाद जो रिमेनिंग मंथ्स है उनसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये अमाउंट आएगा। ठीक है, इसी तरह तीनों के अमाउंट आ गए। अब क्वेश्चन में हमें बताया गया है कि उनको प्रॉफिट हुआ है पूरे साल के आखिर में, तो दे अर्न प्रॉफिट, फिर हमने प्रॉफिट लिख लिया। अब हम रेशो निकालेंगे। रेशो किस कितना निकलेगा, जाहिर है 3 पार्टनर्स हैं तो तीनों के बीच रेशो निकलेगा, अकरम, असलम और असगर। तीनों के हमने अमाउंट लिखे, अकरम का अमाउंट लिखा यहाँ से, असगर का अमाउंट लिखा, असलम का अमाउंट लिखा। तीनों के अमाउंट जो मल्टीप्लाई करने के बाद आए थे वो हमने लिखे। इस तरह हमने जब इनको कैंसिल किया तो 0 से 0 सारे कैंसिल हो गए। इसके बाद हम कटिंग करते गए। ये तो आपको पता ही है ना कि तीनों नंबर्स को एक ही टेबल से काटना है, ऐसा नहीं किसी को आप 3 से काट, काट रहे हैं, किसी को 2 से काट रहे हैं, तीनों को एक ही टेबल से काटना है। पहले 2 से कटेगा, इसके बाद 3 से कटेगा, 3 7 से 21, 3 3 से 9, 3 2 से 6। अब तीनों ऐसे नंबर आ गए जो फर्दर नहीं कट सकते, ठीक है। तो फिर सम ऑफ रेशो लेंगे किस तरह, 7 प्लस 3 प्लस 2, इन तीनों को प्लस करेंगे तो 12 आ गया, रेशो है ये, सम ऑफ रेशो है ये, रेशोज का सम है। अब इसका फॉर्मूला लिखेंगे, हमें शेयरिंग प्रॉफिट मालूम, हमें प्रॉफिट मालूम करना है। Sharing profit is equal to ratio divided by sum of ratio multiply profit. ठीक है, ये हम फॉर्मूला लगाएंगे। फॉर्मूला लगाने के बाद सबसे पहले हम अकरम का हमें दिया गया है तो सबसे पहले हम अकरम का प्रॉफिट निकालेंगे। अकरम प्रॉफिट रेशो अकरम का क्या था, सेवन था, तो हमने सेवन लिखा। नीचे हम सम ऑफ रेशो ट्वेल्व आएगा मल्टीप्लाई। अब प्रॉफिट कितना हुआ है हमें twenty eight thousand eight hundred, वो हमने लिखा। जब हम हमने इसको ज़ाहिर है बराबर में तो हम नहीं काट सकते हैं, बराबर में तो मल्टीप्लाई होगा, लेकिन क्रॉस में हम काट सकते हैं, तो हमने काटा है तो सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड आए। आप यूँ भी कर सकते हैं कि twenty eight thousand eight hundred को आपने सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया, फिर डिवाइड कर दिया ट्वेल्व से, तो ये आ जाएगा। ठीक है, इसी तरह हमने असलम का प्रॉफिट निकाला। असलम का रेशो जो था थ्री डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, यानी डिवाइड तो हमें सम ऑफ रेशो से करना है, मल्टीप्लाई हमें प्रॉफिट लिखना है, यहाँ प्रॉब्लम में प्रॉफिट है ना, यहाँ प्रॉफिट आ जाएगा। फिर जब इस तरह हमने किया तो हमारे पास सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड आ गया। फिर हमने असगर का प्रॉफिट निकाला, तीनों के प्रॉफिट्स निकाले हमने, और यहाँ हमने तीनों के प्रॉफिट्स लिख दिए कि अकरम का इतना प्रॉफिट आया, असलम का इतना आया और असगर का इतना आया। इस तरह ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम देखते हैं question number seven. Question number seven में Akram left a wealth of rupees. Akram जब दुनिया से गया, मतलब जिस तरह विरासत होती है, जाने के बाद जायदाद के हिस्से होते हैं, ये वाले क्वेश्चन इस तरह के हैं, यानी फोर तक के तो आपके शेयरिंग है और फाइव सिक्स सेवन एट जो हैं वो आपके इस तरह विरासत के हैं, आगे इस तरह के क्वेश्चन हैं। तो ये जब ये गया तो पंद्रह लाख बीस हज़ार का अमाउंट छोड़ के गया, जो इस तरह से उसमें डिवाइड हुआ है कि एक उसकी माँ बेवा और तीन बेटे और चार बेटियाँ, उसमें इनको जो है वो शेयर डिस्ट्रीब्यूट करना है। लेकिन इन इस रकम में से इनका खर्चा भी हुआ है, फनरल एक्सपेंस हुआ है थर्टी थाउजेंड और इन्होंने लोन लिया था फिफ्टी थाउजेंड। अब जो है इसके बाद हम अमाउंट कैलकुलेट करेंगे शेयर ऑफ ईच शेयर, यानी कितना हर किसी के हिस्से में कितना आया, माँ के हिस्से में कितना आया, बेवा के हिस्से में कितना आया, तीन बेटों के इसमें और चार बेटियों के इसमें, हमें ये बताना है। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन इस तरह से होगा कि इसमें भी सबसे पहले जो है वो आप लिखेंगे। अब देखें, पहले आपने ये लिखा क्वेश्चन नंबर सेवन में अकरम लेफ्ट वेल्थ, पहले आपने ये लिख दिया कि वो कितने पैसे छोड़कर गया, फिर आपने लिखा फनरल एक्सपेंस हो गया, लोन हो गई, ये दोनों प्लस किया आपने, सम ऑफ एक्सपेंसेस किया, दोनों एक्सपेंस को प्लस कर दिया तो एटी थाउजेंड आया। अब ये जो टोटल अमाउंट था फिफ्टीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, इसमें से हमने एटी थाउजेंड माइनस किया तो हमारे पास fourteen thousand, fourteen lakh forty thousand आया। ठीक है, अब हमें इसके, इसमें से हिस्से निकालने हैं, क्योंकि ज़ाहिर है पहले तो हम एक्सपेंस निकाल लेंगे ना, जो अदायगी का एक्सपेंस है, इतना अमाउंट बचा। फिर हम मदर्स शेयर निकालेंगे। अच्छा, ये शेयर आपको बुक में जो है वो इस एक्सरसाइज में आपको दिए हुए हैं, शेयर सबका कि कितना शेयर है। मदर का शेयर वन अपाउंड सिक्स है, इसको किस तरह आप निकालोगे, वन अपाउंड सिक्स लिखा आपने मदर का share multiply fourteen forty triple zero, ठीक है, ये वाले अमाउंट में से निकालना है। इसी तरह जब इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, सिक्स से डिवाइड कर देंगे तो ये वाला अमाउंट आ गया, ये मदर का शेयर निकल आया, ठीक है। विडोज़ का जो शेयर है वो वन अपाउंड एट थे, यानी एट्थ पार्ट मिलता है, तो वो जो है इसी तरह आपने लिखा, इसके बाद ये टोटल अमाउंट लिखा ये वाला, और जब हमने मल्टीप्लाई करके डिवाइड कर दिया तो हमारे पास वन लाख एटी थाउजेंड आ गया। अब मदर और विडो का हम टोटल करेंगे, दोनों का शेयर, दोनों का शेयर टोटल करने के बाद ये अमाउंट आया है हमारे पास फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अब हम रिमेनिंग अमाउंट निकालेंगे पहले, यानी फोर्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड में से हम four lakh twenty thousand minus कर देंगे, क्योंकि ये तो दो लोगों का शेयर है ना, ये निकालने के बाद जो रकम बचेगी हमारे पास टेन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो फिर उसमें से हम थ्री सन्स का शेयर निकालेंगे, ठीक है। तीन बेटों का हिस्सा अगर हम निकालते हैं तो बेटों का हिस्सा इस्लामी तौर पे दो होता है, एक बेटे का शेयर दो होता है और बेटी का एक होता है। तो तीन सन का हिस्सा थ्री से अगर मल्टीप्लाई टू को करते हैं तो सिक्स आता है, क्योंकि एक बेटे का टू दो हिस्से होते हैं एक बेटे के, तो तीन बेटों के छः हिस्से हो गए, ठीक है। शेयर ऑफ फोर डॉटर्स, लड़की का एक ही हिस्सा होता है तो फोर वन ज़ा फोर, ठीक है। सम ऑफ रेशो आ गया सिक्स फोर और टेन, सम ऑफ रेशो में क्या सिक्स लिया और फोर लिया, दोनों का सम किया तो टेन आया। फिर सन का शेयर निकाला हमने two two divided by ten multiply, ये वाला जो अमाउंट है ये ये वाला अमाउंट है जो रिमेनिंग आया है हमारे पास दो का शेयर निकाल के, वो हमने लिखा। इसी तरह हमने मल्टीप्लाई करके डिवाइड कर दिया तो दो लाख चार हज़ार आया, ठीक है। अब हम एक यहाँ दो बेटों का शेयर निकाला है तो टू और नीचे सम ऑफ रेशो आएगा, दो बेटों का शेयर है तो ऊपर टू आया है, नीचे टेन जो है ये सम ऑफ रेशो आया है। इसी तरह डॉटर का शेयर निकालेंगे, डॉटर का तो एक शेयर है ना, मैंने बताया था ना, लड़कों का दो है, लड़की का एक है, वन लिखा नीचे टेन और मल्टीप्लाई कर दिया इसी अमाउंट से जो रिमेनिंग अमाउंट है, जब डिवाइड किया हमने तो एक लाख दो हज़ार, ठीक है। तो ये अमाउंट डॉटर का है, यानी सन का अमाउंट हो गया और डॉटर का हो गया, ठीक। तो ये दोनों क्वेश्चंस हैं आपके, ठीक है। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।